नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ मैं हूं जायसवाल, आप देख रहे हैं target ispossible. दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से जितने भी कॉमन सर्विस सेंटर चलाने वाले सीएससी वीएलई भाई हैं, उन लोगों के लिए यहाँ पे बहुत ही बड़ा अपडेट निकल के सामने आ रहा है, जो कि Digital Seva Portal की तरफ से आप सभी लोगों के लिए जारी किया गया है। क्या है ये बिग अपडेट, इसी के संबंध में मैं पूरी जानकारी आप लोगों को देने वाला हूँ। वहीं दोस्तों, एक सब्सक्राइबर ने मेरे ईमेल पे एक प्रश्न किया है कि क्या उनके पास पाँच साल पुराना यानी 2015 में उन्होंने सीफी के साथ Aadhaar certificate, Aadhaar supervisor certificate के लिए एग्जाम दिया था और उनके पास सीफी का सर्टिफिकेट है, तो क्या वे आधार यूसीएल में कार्य कर सकते हैं या नहीं। तो दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपके पास सीफी का सर्टिफिकेट हो या फिर एन ई एस आई टी का सर्टिफिकेट हो तो भी आप लोग सी आधार यूसीएल के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो आप लोग आवेदन प्रोसेस में डाल दीजिए ताकि आप भी आधार यूसीएल में काम कर सकें। दोस्तों, यहाँ पे जो Digital Seva Portal में अपडेट निकल के आ रही है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सभी के Digital Seva Portal पे ये शो हो रहा है, it is advise to use Mozilla Firefox with the latest version for performing transaction on Digital Seva Portal. तो दोस्तों, आप लोगों को बताया जा रहा है कि अगर आप Mozilla Firefox का इस्तेमाल करेंगे तो आप लोग सभी सर्विसों का सही तरीके से उपयोग कर पाएंगे। तो Mozilla Firefox कैसे डाउनलोड करना है और इसका कैसे इस्तेमाल करना है, इसी के संबंध में आप लोगों को पूरी जानकारी देने वाला हूं। इसके अलावा यहां पे देखेंगे Digital Seva Portal का मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया गया है, जिसका लिंक यहाँ पे शो हो रहा है। आप लोग इस पर क्लिक करके डायरेक्टली अपने मोबाइल में भी इंस्टॉल कर सकते हैं और Digital Seva Portal पे जारी सभी सर्विसों को आप लोग मोबाइल में भी एक्सेस कर पाएंगे और सभी तरह के कार्य कर पाएंगे। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं हम लोग कि कैसे Mozilla Firefox को डाउनलोड करेंगे और उसमें Digital Seva Portal की सर्विसों का लाभ उठाएंगे। सबसे पहले आप लोगों को Google में टाइप कर देना होगा मोजिला। जैसे ही आप Google के सर्च बार में मोजिला टाइप करेंगे, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। आप लोगों को ऊपर वाले लिंक पे क्लिक कर लेना होगा। आपके सामने मोजिला की ऑफिशियल वेबसाइट खुल के आएगी। दोस्तों, जैसे क्रोम ब्राउज़र आप लोग इस्तेमाल करते हैं, सेम वही प्रक्रिया है मोजिला ब्राउज़र का। आप लोगों को इसे डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे देखेंगे ऊपर ही डाउनलोड का लिंक दे रहा है, आप लोगों को इस पर क्लिक कर लेना होगा। आप लोग डायरेक्टली यहाँ से लेटेस्ट वर्जन भी डाउनलोड कर पाएंगे। जैसे आप लोग उस लिंक पे क्लिक करेंगे, आपके सामने यहाँ पे डाउनलोडिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है जो कि इंस्टॉलर है। आप लोगों को इस पर क्लिक कर देना होगा। ये इंस्टॉलर की मदद से आप लोग अपने पीसी या फिर लैपटॉप में Mozilla Firefox browser को इंस्टॉल कर पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों, सीएससी के संबंधित जो भी ई के वाई सी प्रक्रिया होती है आसानी से एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें आयुष्मान भारत योजना के संबंधित कार्य नहीं कर पाएंगे। इसके लिए आप लोगों को क्रोम browser का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखेंगे फायरफॉक्स browser यहाँ पे इंस्टॉलेशन प्रोसेस में लग गया है। इसके लिए आपके पीसी या फिर लैपटॉप में इंटरनेट एक्सेस होना ज़रूरी है, उसके बिना आप लोग यहाँ पे इसे इंस्टॉल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये डायरेक्टली ऑनलाइन इंटरनेट की मदद से डाउनलोड प्रक्रिया हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे इंस्टॉलेशन होगा, जैसे कि आप लोग क्रोम browser करते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा आप लोग वेट कर लीजिए। यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि मेरा फायरफॉक्स Mozilla browser install हो गया है और इसे मैंने ओपन कर रखा है। यहाँ पे डायरेक्टली आप लोगों को अपना Digital Seva Portal link open कर लेना है और यहाँ से जो भी सर्विसें हैं कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से दी जाने वाली, उन सभी सर्विसों का लाभ आप लोग इस फायरफॉक्स के माध्यम से ले सकते हैं। इसके अलावा आप लोग को यहाँ पे थ्री डॉट दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक कर लेना होगा और जैसे ही आप लोग यहाँ पे आएंगे हेल्प वाले सेक्शन में, तो यहाँ पे देखेंगे अबाउट सेक्शन दिया गया है, आप लोग को यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन सा वर्जन आपके पीसी में या फिर लैपटॉप में फायरफॉक्स browser install है, उसका प्रोसेस दिखा देगा। इसके अलावा कौन से बीट में आप इस्तेमाल कर रहे हैं, कौन से बीट में आपका पीसी है, वो भी यहाँ पे शो कर देगा। तो ये अपडेटेड वर्जन है, आप लोग चाहें तो डायरेक्टली इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने का भी लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बार में दे दूंगा। वहीं दोस्तों आप लोगों को कॉमन सर्विस सेंटर या फिर केंद्र सरकार या फिर राज्य सरकार के द्वारा जारी सभी सरकारी योजनाओं के संबंधित पूरी सूचना तुरंत पाने के लिए आप लोगों को gadgets update hindi dot com पर ज़रूर विजिट करना चाहिए। यहाँ पे सभी योजनाओं के संबंधित तत्काल जानकारी मिल जाती है। तो आप लोग इस वेबसाइट को हमेशा फॉलो करें। कोई भी अपडेट लेना हो तो, चाहे वह आधार के संबंधित हो या फिर कॉमन सर्विस सेंटर के संबंधित जो भी सेवाएं जारी होती हैं, उन सभी सेवाओं के संबंधित यहाँ पे लगातार जानकारियाँ अपडेट होती रहती हैं। इसके अलावा दोस्तों gadgets update hindi dot com की फेसबुक पेज को भी आप लोग जरूर फॉलो करें, लाइक करें, ताकि फेसबुक के भी माध्यम से आपको नोटिफिकेशन लगातार मिलते रहें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें। आपके मन में जो भी सवाल या फिर सुझाव हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। सो thanks, जय हिंद, वंदे मातरम।